हेलो गाईस कैसे है आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाईस के रियल्मी C30 फोन में आप लोग अपने फोन को रिसेट कैसे कर सकते हो तो यह पर मैं फेक्टोरी रिसेट करके दिखाऊंगा गाईस आप लोगों को तो इसलिए वीडियो को लास्त तक देहिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दिजिए और चैनल को भी स सब्सक्राइब ज़रूर से कर लिजिए तो चलिए गईस फीडियो को स्टार्ट करते हैं तो फेक्टोरी रिसेट कई स्क्यू करेंगे आप लोग आगर आपके फोन में जो हैंगिंग प्रोब्लम है हीटिंग प्रोब्लम है आपका फोन जो वो सलो हो गया है नेट्रोग पो जाएगा आप लोगों को क्या करना है इस फोटो या वीडियो जो आप लोगों के फॉन में डोकुमेंट बगेरा है उन सब को आप लोगों को अपने लेप्टॉप या दूसरे फॉन में सेंड कर देना है या फिर आप लोग गूगल ड्राइब में भी सेफ कर सकते हो अगर आ यहां पर हम भी दिखाएंगे गाइस के कैसे आप लोग रिसेट करेंगे तो रिसेट करने के लिए यहां पर आप लोगों को सेटिंग्स में क्लिक कर देना है और यहां पर से आप लोगों को नीचे स्क्रोल डाउन कर लेना है नीचे एक ओप्षन देखने को मिलेगा सिस्टे सब्योटி सब्स今 atEMA से रिलेटेव गुट्विक प्रोब्लम प्रोब्लेम तो यापर पहले वाले औप्शन पे क्लिक कर के रिसेट कर लीजिए उसके बाद अगर आपके फोन में जो है इरेज ओल डाटा तो इस पर क्लिक कर दीजिए क्लिक करने के बद देख सकते या पर अगर हम इरेज ओल डाटा पर क्लिक करेंगे तो या पर क्या क्या इरेज होगा जैसे कि आपका Google Google account erase हो जाएगा आप फिर से लोगिन कर सकते हो उसके बाद सिस्टेम एन एप डाटा एन सेटिंग जो भी आप लोगों ने सेटिंग्स में कुछ settings में कुछ किया था या App data है या system है सब डाटा हो जाएगा डाउनलोड किया हुआ Apps zero हो जाएगा Music erase हो जाएगा फोटो एरेज हो जाएगा और अधर user data मतलब जो भी आपके फॉन में है वो सब इरेज हो जाएगा तो यहाँ पर फेक्टूरी रिसेट करने से पहले आप लोग अपने सीम को निकाल लीजिए और अगर आपके फोन में मेमोरी वगएरा है उन सब को निकाल लीजिए उसके बाद यहाँ पर नीचे देख सकते ही इरेज ओल डाटा का ओफशन है इस पर क्लिक कर दीजिए, पर पहले के बाद फिर से इरेज ओल डाटा का ओफशन आए है आप लोगों फिर से इस पर क्लिक कर देना है क्लिक करते ही आपका फोन जो है वो ओफ हो जाएगा आप लोग देख सकते हो तो ओफ होन एक बाद यह टोड़ा देर बात ओन उजाएगा तो यहाँ पर ओन होने के लिए थोड़ा टाइम भी लगता है दस से पंदरा मिनित तक यह पर लग सकता है आपका फोन ओने में तो यह पर आप लोगों को वेट कर लेना है ओन होने के बाद आपके फोन में जो भी प्रोब्लेम था ब्लुटूथ से रिलेटेद वाइफाई जो भी प्रो विडियो को लास तक देखते रहे है क्यूंकि एनन अन्होंहीं के बाद आप लोगों के setup करना है setup करने के बाद ही आपका phone जो है वो on होगा तो यहाँ पर वीडियो को last तक देखते रही है और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए तो यहाँ पर देख सकते real me आके आप राटक गया है तो यहाँ पर 10-15 पर देख सकते language का option आया है तो यहाँ पर से जो भी आप लोगों को language चाहिए उसको आप लोग select कर लिजिए select करने के बाद नीचे continue का option आएगा continue पर क्लिक कर दीजिए उसके बाद यहाँ पर कुछ terms and condition का option आया है तो यहाँ पर से हमको सभी को click करना होगा तो यहाँ पर हम स option आया है तो यहाँ पर हम mobile data को on नहीं करेंगे इसको off कर देंगे off करने के बाद नीचे next LP का a option आएगा next पे click कर देंगे उसके बाद यहाँ पर Wi-Fi को connect करने के लिए बोला जाएगा लेकिन हम wi-fi को भी connect नहीं करेंगे तो नीचे देख सकते next का option है next पे click कर देंगे उसके बाद यहाँ पर कुछ google services का option आएगा तो यहाँ पर से आप लोगों को नीचे scroll down करना है एकदम नीचे scroll down करते ही accept का option आएगा तो इस accept के option पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर देख सकते कुछ passport और face log का यहाँ पर आप लोग लगा सकते हो passport और face log को लेकिन हम नहीं लगाएंगे उपर की तरफ देख सकते skip का option है तो इस keep के option पर हम क्लिक कर देंगे उसके बाद कुछ यह सब आये है recommended glance for realme personalized stars तो इन सब को आप लोग यहाँ पर से on off कर सकते हो पढ़के उसके बाद नीचे एक done का option देखने को मिलेगा तो इस done के option पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर देख सकते कुछ recommended apps यहाँ पर आये है तो यहाँ पर से इन सब को आप लोग इंस्टोल कर सकते हो अगर इं नीचे get started का option आएगा तो इस get started के option पर क्लिक कर देना है उसके बाद देख सकते हमारे जो फॉन है वो on हो गया है अगर आपके फॉन में बहुत सारे कुछ problems थे hitting या लेग या hanging problem जो भी था यहाँ पर या storage का issue तो वह सब यहाँ पर solve हो गया होगा आप लोगों को चेक कर ले करना है अपने phone को उसके बाद जो है अप लोग account को sign in कर लीजिए अगर नहीं आता है sign in करना play store को तो मैंने पहले वीडियो बनाके रख दिया है अप लोग जाके देख सकते हो तो आप लोग अभी अपने phone को जो है setup कर लीजिए WhatsApp Facebook डाउनलोड करके जो जो था WhatsApp डाउनलोड अगर वीडियो पसान आया हो तो वीडियो लाइक कर दिजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए मिलते हैं कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई